Hi guys welcome back. So बस वीर सावरकर का कल था डे नंबर टेन और कल के दिन पर संडे पर इस फिल्म ने क्या कलेक्शन करी है, क्या हमारी जो प्रिडिक्शन थी उसको ये आउटडू कर चुकी है। आज के दिन पर क्या होने वाला है सब कुछ बताती हूँ आपको इस वीडियो में। वीडियो को अंत तक जरूर देखो, चैनल को कर लो सब्सक्राइब। सबसे पहले तो मैं आपको बताऊंगी, हो सकता है आज जो हम पोस्टर देखें वर्ल्ड वाइड का वो 20 करोड़ को क्रॉस कर चुका हो। 20 करोड़ एक बड़ा नंबर इसलिए क्योंकि 20 करोड़ का इस फिल्म का बजट था, लेकिन अभी भी ज्यादा खुश नहीं हो सकते हैं क्योंकि नेट की जो कलेक्शन है वो काउंट होती है और वो नेट कलेक्शन फिलहाल कितनी चल रही है मैं वो भी बता देती हूँ। वो भी बिल्कुल चिंता वाली बात नहीं है। जो पहले एक टेंशन सी क्रिएट हो गई थी कि कैसे ये अपना बजट रिकवर करेगी, एवरीथिंग is sorted now, ठीक है। लेकिन पहले बात करेंगे ऑक्यूपेंसीज की। मैंने आपको बताया था कि ऑक्यूपेंसीज इस फिल्म की तोड़ू चल रही है। मॉर्निंग शोज 44% कल संडे को दसवां दिन था। देखो कोई ऐसा भी नहीं है कि शुरुआत के दिन है, दसवां दिन था। ये भी हो चुका कि स्क्रीन काउंट्स में एक रिडक्शन भी आ चुका, लेकिन फिर भी ऑडियंस के जोश में कमी नहीं है। मॉर्निंग शोज 44.7%, आफ्टरनून 60.3%, इवनिंग 66.7% और नाइट शोज में भी धमाकेदार ऑक्यूपेंसी 50% की। 50% आसान नहीं है फिल्मों को दसवें बारहवें दिन पे ये ऑक्यूपेंसी लाने में पसीने छूट जाते हैं लिटरली, ओके। लेकिन ये फिल्म का आप देख सकते हो कि स्क्रीन काउंट्स कितने हो गए थे पहले, आपको याद है कितने थे, 200-250 स्क्रीन थी मुंबई में, शोज थे मुंबई में। अब फिर वो कट गए थे, सीधे 140 पे रह गए थे, लेकिन फिर वो वापस बढ़े because audience का बहुत इंटरेस्ट है, फिल्म की बहुत डिमांड है, लोग देखना चाहते हैं फिल्म, तो इसको बढ़ाकर 200 स्क्रीन तक वापस कर दिया गया, ठीक है। दिल्ली एनसीआर में 73 है, पुणे में 123 है। बाकी अगर हम शहरों को देखें तो बाकी में ठीक ठाक है क्योंकि इसका जो मेन ऑडियंस है वो दिल्ली एनसीआर एंड महाराष्ट्र, ये दोनों स्टेट्स से है। और मुझे लगता है अगर दो स्टेट्स से भी कमा रही है तो भी ये इतना बढ़िया नंबर कमा रही है जो हमने शायद सोचा ही नहीं था कि ये ऐसा नंबर लेकर के आएगी। डे नंबर टेन पे जो फाइनल कलेक्शन है, मैंने आपसे कितनी प्रेडिक्शन करी थी, 1.6, 1.8 करोड़ की, वो रही है 1.9 करोड़, करीब करीब 2 करोड़ की कलेक्शन कल के दिन करी है। टोटल इंडिया नेट कलेक्शन हो चुकी है 15.85 करोड़। Mad crazy number, mad crazy क्यों बोल रही हूँ यहाँ पे, कई लोग बोल सकते हैं, कई लोग बोलते भी हैं कि इतने बड़े नंबर्स तो नहीं है इसके जितना आप एक्साइटेड होकर बताते हो। बिल्कुल सही बात, इतने बड़े नंबर्स नहीं है, फिर भी एक्साइटमेंट इसलिए है क्योंकि एटलीस्ट कोई तो जनता है, कुछ तो सेक्शन ऑफ पीपल है जो जाकर एक अच्छी फिल्म को और एक अच्छे एक्टर को सपोर्ट कर रहे हैं, उस चीज की खुशी है मुझे। नहीं तो कई मतलब लोगों का क्या है, नेगेटिविटी कहीं से भी निकाल लाते हैं, किसी के किसी के अनसक्सेसफुल होने से भी बाकी जनता खुश हो जाती है। कई लोग हैं ऐसे जो कॉमेंट सेक्शन में भी ऐसी बातें करते हैं, but the best part is to ignore that. But yes, मुझे खुशी है, मैं दिल से बहुत खुश हूँ, ये फिल्म को बहुत सराहना मिल रही है, बहुत रिकग्निशन मिल रहा है। बात करें आज की, क्या आज मुझे शो काउंट्स में कोई कमी नजर आती है तो मैं सबसे ईजी और सबसे एक्सेसिबल जो चीज है that is book my show, मैं वहां से चेक करती हूँ कि आज हमारे को क्या देखने को मिला है। बत्तीस हजार सात सौ tickets booked in last 24 hours, ये भी एक अच्छा नंबर है, कोई कम नहीं है। और अगर हम बात करें शो काउंट्स की, जी हाँ, शो काउंट्स में थोड़ी कमतरी जरूर है, लेकिन मुझे लगता है ये इवनिंग और नाइट में ना ये जो शोज हैं, शोज तो नहीं, ये जो ऑक्यूपेंसीज हैं ये ठीक ठाक हो जाएंगे। अब देखो वीकडे स्टार्ट हो चुके हैं, वीकडेज में हम ज्यादा एक्सपेक्टेशंस तो लेके नहीं चलते हैं, लेकिन अभी दस दिन का समय और है इस फिल्म के पास अच्छा कलेक्शन बटोरने का, क्योंकि उसके बाद रिलीज हो जाएंगी बड़े मियाँ छोटे मियाँ और मैदान, तो वो है You know they are big fishes, वो लेकर जाएंगी बड़ी बड़ी स्क्रीन्स को, ज्यादा स्क्रीन उठा के लेके जाएंगी, तब हम रिडक्शन एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि इस फिल्म के स्क्रीन काउंट, शो काउंट्स में कोई रिडक्शन होगा। उससे पहले कोई नुकसान नहीं होने वाला, उससे पहले ये फायदे फायदे में जाएगी। और जहां तक मुझे लगता है आने वाले कुछ दो चार दिनों में ये अपने बजट को भी इजीली रिकवर कर रही होगी। चार नहीं तो पांच दिन, नहीं तो एक हफ्ता और अपने बजट को इजीली रिकवर कर जाएगी ऑन the box office. ठीक है, तब तक के लिए देखते हैं आगे क्या होता है। आपको क्या लगता है, what are your thoughts on this, let me know in the comment section. बाकी if you like this video, give it a thumbs up, don't forget to share it and don't forget to subscribe to my channel which is called StorifyingShit.